ओम शांति। आज 24 जून 2024 है। आज का विशेष दिवस है क्योंकि आज मातेश्वरी जगदम्बा माँ का स्मृति दिवस है। जिस जगदम्बा ने, जिस यज्ञ माता ने हम सबको प्रैक्टिकल रूप में अपने जीवन में ज्ञान की धारणा कर पाला और एक एग्जाम्पल रूप से हमारे समक्ष अपने आप को रखा, तो ऐसे मातेश्वरी जगदम्बा माँ को आज के दिवस में बहुत बहुत प्रेम से याद भी करते हैं और अपने मन की प्रेम की भावना श्रद्धांजलि के रूप में देते हैं। आज का Slogan भी विशेष रूप से कुर्बानी की बात कर रहे हैं कि परमात्मा के स्नेह में हम कैसे अपने आप को कुर्बान कर सकते हैं, जिस तरह से मातेश्वरी जगदम्बा ने की। तो आइए हम सुनते हैं आज का Slogan. बाप दादा से स्नेह है तो स्नेह में पुराने जहान कुर्बान कर दो। दुनिया में लोग विनाशी दैहिक प्यार के पीछे अपनी सुख सुविधाएं, अपने रिश्ते नाते सब कुछ त्याग देते हैं, कुर्बान कर देते हैं। इसका अर्थ ये है कि दुनिया में भी स्नेह को, प्यार को सर्वप्रथम रखते हैं और उस स्नेह के पीछे, उस प्यार के पीछे सब कुछ त्यागने की शक्ति आ जाती है। ये बात अनुभव भी करते हैं और मानते भी हैं, परंतु उन्हें ये नहीं पता कि जिस प्यार को वो प्यार कह रहे हैं वो वास्तविक रूप में सच्चा प्यार नहीं, अविनाशी प्यार नहीं है। वो दैहिक प्यार है, विनाशी प्यार है और उस प्यार के पीछे कोई प्राप्ति नहीं है, बल्कि उस प्यार में कभी-कभी धोखा भी खा जाते हैं और इसीलिए अपने आप को अप्राप्त महसूस भी करने लगते हैं। आज जो परमात्म स्नेह की बात कर रहे हैं, उस परमात्म स्नेह से हम आत्मा तृप्त बन जाते हैं, प्राप्ति संपन्न बन जाते हैं, क्योंकि परमात्मा का प्यार अविनाशी है, सदा काल की है, सच्चा प्यार है, अनकंडीशनल लव है। जब हम बाबा से अपना स्नेह रखते हैं, सर्व संबंधों का स्नेह हम बाबा के साथ रखते हैं, तो सर्व संबंधों की शक्ति, वो प्यार, वो प्राप्ति आत्मा को हो जाती है। और उस प्राप्तियों के पीछे छोटे से ये जो पुराने दुनिया के वैभव, संपत्ति, देह के रिश्ते जो मिथ्या है, उसे कुर्बान करना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आत्मा ऑलरेडी अंदर से परमात्मा प्यार से संपन्न हो जाती है।
दुनिया के जो चीज़ों से आकर्षित इसलिए होते हैं क्योंकि आत्मा अंदर से खाली होती है और जो खाली चीज़ होती है वो भरा जाता है, किसी चीज़ से भरी जाती है, तो वो चीज़ है दुनियावी प्यार, अविनाशी प्यार नहीं परंतु विनाशी प्यार। लेकिन जब आत्मा खुद ही परमात्म स्नेह से और सर्व प्राप्ति से भरपूर हो जाते हैं तो दुनिया की कोई भी चीज़ को त्यागना व कुर्बान देना उसके लिए कोई मुश्किल नहीं लगती है। इसलिए बाबा कहते हैं पहले अपने आप को परमात्म स्नेह से भरपूर करो तो पुराने जहान को आप कुर्बान दे पाएंगे। ओम शांति।